कल पना किजिए आप किसी संस्थान में फिल्म निर्मान, एक्टिंग, एनिमेशन, डिजाइन, फैसन, मीडिया और संचार या म्यूजिक सिखना चाहते हैं और वह संस्थान इस तरह के कुदरती खुबसूरती नजारों के बीच इस्तित्यों और साथ ही जहां फिल्मों, सिरियलों, एड, एलबम की शूटिंग हो तो कैसा अनुभाव करेंगे जाहिर है हर किसी को ये पसंद आएगा तो अगर आप भी किसी ऐसे संस्थान की तलास में हैं तो मुंबई के गोरेगामपूर्ब के फिन्म सिटी जो की डादा साहिव फाल के चितरनगरी परिसर के नाम से जाना जाता है में इस थित विशलिंग उट्स इंटरनेशनल इस्टिचूट में आपका स्वागत है यह खुबसूरत बिल्डिंग है विशलिंग उट्स इंटरनेशनल इस्टिचूट की कुछ देर इस बिल्डिंग को गौर से निहारिए उमीद है आपको बिल्डिंग अच्छी लगी होगी यह भारत का फिल्म निर्मान, मीडिया और संचार, फैसन और डिजाइनिंग, एक्टिंग, म्यूजिक का डिगज संस्थान है यहां सिखने बालों को विश्वस्थरिय सुविधाय मिलती है इसकी अस्थापना 2006 में सुभास घई ने किया था करीब साहे पांच एकल में फैले इस संस्थान में पेश किये जाने बाले कारिकरमों की अबधी एक साल से लेकर चार साल तक होती है मीडिया, संचार और रशनात्मक कला की सभी प्रमुक बिसे संगयता है इस स्थान फिल्मेकिंग, एक्टर स्टूडियो, स्कूल ऑफ एनिमेसन, स्कूल ऑफ डिजाईन, स्कूल ऑफ फैसन, स्कूल ऑफ मीडिया और संचार, और स्कूल ऑफ म्यूजिक तो अगर आप भी यहाँ साहर सपाटा करना चाहते हैं या फिर आप खुद या अपने बच्चों को यहाँ पढ़ना या पढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पहुंचेंगे कैसे यह बड़ा सवाल है जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि यह संस्थान मुंबई के गोरे गाउं पूर्वी स्थित फिल्म सीटी परिसर में है तो आपको पहले इस फिल्म सीटी में आना पड़ेगा यहाँ फिल्म सीटी दादा साहर फाल के चितरनगरी के नाम से भी जाना जाता है दादा साहिब फाल के चितरनगरी का नजदी की लोकल रेलवे स्टेशन गोरे गाउं है यह है गोरे गाउं लोकल रेलवे स्टेशन यहाँ से आप लोकल ट्रेन के जरिये चर्जगेट, विरार, सीस्टी, पनवेल, दादर, अंधेरी, बांदरा जैसे अस्टेशनों पर जा सकते हैं यहाँ से परस्मी लाइन, सेंटर लाइन और हरवर लाइन तीनों लाइन के लिए लोकल ट्रेन मिलती है गोरे गाउं अस्टेशन पर उतर कर पूरव की तरफ अस्टेशन से बाहर निकलिए फिल्म सिटी इस स्टेशन से करीब 6 किलो मीटर दूर है अस्टेशन से आप आटो रिजर्ब करके जा सकते हैं आटो डिजर्ब करके जाने में मीटर से करीब सो रूपया की राया लगता है इसके लाबा अस्टेशन के पास ही पूरब की तरफ सकारी बस अस्टेंड है बस अस्टेंड से आप फिल्म सिटी के लिए जाने वाली बस में बैट कर फिल्म सिटी जा सकते हैं फिल्म सिटी का लाइग फिर्म शुटिंग का आनंद ले सकते हैं साथ ही यहीं पर आप विसलिंग उट्स इंटरनेशनल संस्थान भी देख सकते हैं तो कब जा रहे हैं दादा साहे फालके चितरनगरी की इस खूब सूरती का आनंद उठाने और साथ ही विसलिंग उट्स इंटरनेशनल संस् दोस्तों ये मेरी साथ किताब है जो की Amazon.com पर पबलीस है आप इसे डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं इन किताबों के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए हैं इन साथ किताबों में से पांच किताब मनी मैनेजमेंट पर है यानि पैसा निवेश करके अधिक पैसा कैसे कमाएं पर अधारित है